तो हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। आज अपन करने जा रहे हैं matter in our surrounding chapter hashtag four, can matter change its state. आज अपन देखेंगे कि क्या मैटर अपनी स्टेट को चेंज कर सकता है क्या। तो उसमें सबसे पहले देखते हैं effect of change of temperature. देखो मैटर की जो चेंजिंग स्टेट है वो दो चीज़ों पर डिपेंड करती है। पहला है चेंज ऑफ temperature, दूसरा है चेंज ऑफ pressure. Pressure ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता, लेकिन temperature जो है वो ज़्यादा इफेक्ट करता है, ठीक है। तो उस temperature के इफेक्ट के अंदर सबसे पहले चेंज करने वाले हैं अपन सॉलिड को लिक्विड में। तो जब सॉलिड को लिक्विड में चेंज करते हैं, सबसे बड़ा एग्जांपल है अपने पास चीनी और पानी का। पानी को उबालते हैं, चीनी डालते हैं तो चीनी अपने आप घुलने लग जाती है। Temperature को चेंज करने पर चीनी के जो पार्टिकल्स है वो क्या हो जाते हैं, मेल्ट होना चालू कर देते हैं। तो वो क्या है अपने पास एग्जाम्पल है, दूध का गर्म होना एग्जाम्पल है। On increasing temperature of solid, solid का temperature इंक्रीज करने पर kinetic energy of the particle increases. जो काइनेटिक एनर्जी है पार्टिकल्स की हो जाती है इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि सॉलिड के अंदर तो स्पेस वैसे ही कम है, और जब उनकी पार्टिकल्स की एनर्जी इंक्रीज होगी तो टकराने लग जाएंगे, घिसने लग जाएंगे एक दूसरे से, तो क्या हो जाएंगे, लिक्विड में चेंज होना चालू कर देंगे। Due to increase in kinetic energy, kinetic increase होने पर the particle start vibrating with greater speed, जो मैंने कहा वो घिसने लग जाएंगे, वाइब्रेट करने लग जाएंगे। The temperature at which solid melts to become a liquid at atmospheric pressure क्या कहलाता है, मेल्टिंग पॉइंट। उस temperature पर जिस पर जो सॉलिड है वो लिक्विड में चेंज होना चालू कर दे, वो क्या कहलाता है, उसका मेल्टिंग पॉइंट। चालू हो जाए वो मेल्टिंग पॉइंट है, पूरा गल जाए वो मेल्टिंग पॉइंट नहीं है। उस temperature पर जिस पर सॉलिड स्टेट लिक्विड में चेंज होना चालू कर दे, वो क्या कहलाता है, उसका मेल्टिंग पॉइंट कहलाता है, ठीक है। आइस का मेल्टिंग पॉइंट होता है 273.16 kelvin, 16 kelvin. The process of melting that is change of solid into liquid state क्या कहलाता है, फ्यूजन। देखो सॉलिड का लिक्विड में चेंज होना क्या कहलाता है, फ्यूजन। अब आप कहोगे मेल्टिंग पॉइंट, अरे भाई वो मेल्टिंग पॉइंट एक temperature है, एक पॉइंट है, जिस पॉइंट पर, जिस temperature पर जो सॉलिड है वो लिक्विड में चेंज होता है, उस temperature पर, at a specific temperature. But the changing of solid state into liquid state क्या कहलाती है, फ्यूजन कहलाती है, ठीक है। The amount of heat to change 1 kg of solid into liquid at atmospheric pressure क्या कहलाता है, लेटेंट हीट। लेटेंट हीट का मतलब ये है कि यहाँ पर अपन बात कर रहे हैं कि सॉलिड चेंज होगा लिक्विड में, उसको फ्यूजन कहते हैं। लेकिन यहाँ पर अपन कह रहे हैं एक किलो सॉलिड जब लिक्विड में चेंज होगा एट स्पेसिफिक temperature, ठीक है, एट स्पेसिफिक एटमॉस्फेरिक pressure, वो क्या कहलाएगा, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, ठीक है।
At a low temperature the liquid converts into solid state. The change of state liquid into solid क्या कहलाता है? सॉलिडिफिकेशन। जब लिक्विड सॉलिड में चेंज हो जाता है, देखो सॉलिड से लिक्विड में चेंज होना क्या कहलाता है? फ्यूजन कहलाता है। और इसी तरीके से जब लिक्विड सॉलिड में चेंज होगा तो उसको कहते हैं सॉलिडिफिकेशन, यानी जमना। <clears throat> वो बर्फ़ एक अपना अच्छा एग्जाम्पल है, आइस, ठीक है, मिल। दूसरा पढ़ते हैं लिक्विड इन गैस। दूसरा क्या है? Liquid in gas. At which temperature, उस temperature पर the liquid start changing into gas at atmospheric pressure क्या कहलाता है? Boiling point. जिस temperature पर लिक्विड स्टार्ट हो जाए गैस में चेंज होना, वो क्या कहलाता है? वो temperature जो है, वो स्पेसिफिक पॉइंट जो है वो क्या कहलाता है? बॉइलिंग पॉइंट, जिस पर वो गैस में चेंज होना चालू करता है, उबलना चालू करता है, ठीक है। For water the temperature is 373 kelvin. Water को गर्म करोगे तो 373 केल्विन पर क्या हो जाएगा? वो गर्म होने लग जाएगा। Change of liquid into gas क्या कहलाता है? वेपोरेशन। देखो लिक्विड का गैस में चेंज होना क्या कहलाता है? वेपोराइजेशन कहलाता है। और जिस temperature पे ये होता है वो क्या कहलाता है? बॉइलिंग पॉइंट कहलाता है। घबराने की बात नहीं है, ठीक है। देखो the amount of heat energy that required to change 1 kg of liquid into gas at atmospheric pressure at its boiling point क्या कहलाता है? लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। देखो जब एक किलो, उधर अपन एक किलो सॉलिड बुलाते हैं, एक किलो लिक्विड जब गैस में चेंज होता है एट एटमॉस्फेरिक pressure क्या कहलाता है वो? लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन या वेपोराइजेशन, है ना। लेटेंट का मतलब है यहाँ पर केजी में, 1 केजी, ठीक है। लेटेंट का मतलब है एक लेटिस, एक और एक लेटिस मतलब एक केजी, यूँ मानो तुम तो एक केजी, ठीक है। The change of gas into liquid, liquid को गैस में चेंज करते हैं वेपोराइजेशन, लेकिन जब गैस लिक्विड में चेंज होगी उसको क्या कहेंगे? उसको कहेंगे अपन कंडेंसेशन। जब लिक्विड वो गैस जो है वो लिक्विड में चेंज होगी उसको कहेंगे कंडेंसेशन कहेंगे, ठीक है। अब कंडेंसेशन का एग्जाम्पल क्या है, गैस का लिक्विड में एग्जाम्पल क्या है, जल्दी बताओ जल्दी बताओ। वेपर, वेपर देखे आपने, जब आप पतीले में पानी गर्म करते हो उसको ऊपर से ढक देते हो तो जो पानी की बूंदें हैं वो ऊपर प्लेट पर भी आ जाती है। कैसे आती है? क्योंकि वेपर है, और जैसे वेपर ऊपर गया वो थाली से चिपक गया, और क्योंकि इक्विलिब्रियम आ गया उन दोनों के बीच में, तो वो वेपर जो है वो वेपर जो है वो फिर से पानी में चेंज होना चालू कर दिया एट लो temperature, ठीक है। अब दूसरा है, तो तीसरा है सॉलिड को गैस में चेंज करना, सॉलिड को गैस में चेंज करना। दूसरा देख, इसमें देखते हैं when solid directly convert into gas, जब सॉलिड जो है वो डायरेक्टली किसमें कन्वर्ट होता है, गैस में, समझ रहे हो? बिना लिक्विड फेज के क्या कहलाता है? सब्लिमेशन। तो सॉलिड लिक्विड गैस, पहले सॉलिड लिक्विड में क्या चेंज होगा, लिक्विड से गैस में होगा, लेकिन जब सॉलिड डायरेक्ट ही गैस में चेंज हो जाए बिना लिक्विड स्टेट में आने के, तो क्या कहलाता है? सब्लिमेशन। जैसा कपूर, कपूर को जलाते हो वो बिना लिक्विड स्टेट में आने से पहले ही वो क्या हो जाता है? वेपर में चेंज होने लग जाता है, वो उसकी धुआँ निकलने लग जाती है। देखो, the change of gas directly change into solid sublimation without liquid phase, without coming of liquid phase. जब सॉलिड जो है गैस में चेंज हो सब्लिमेशन, और जब गैस सॉलिड में चेंज हो without coming in liquid phase, क्या कहलाता है? सब्लिमेशन। ठीक है, दोनों ही सब्लिमेशन है, घबराने की चीज़ नहीं है। अब ये देखो, ये चार्ट जो है आपको सब बता देगा जो आपने पढ़ा है। सॉलिड को लिक्विड में चेंज करने के लिए क्या कहते हैं? फ्यूजन। जब सॉलिड लिक्विड में चेंज होता है उसको कहते हैं फ्यूजन, और जब लिक्विड सॉलिड में चेंज होता है उसको कहते हैं सॉलिडिफिकेशन। उसी तरीके जब लिक्विड गैस में चेंज होता है उसको कहते हैं वेपोराइजेशन, उसको क्या कहते हैं? वेपोराइजेशन। और जब गैस लिक्विड में चेंज होता है उसको कहते हैं कंडेंसेशन, कंडेंसेशन। और जब सॉलिड लिक्विड में, वो सॉलिड गैस में चेंज होता है उसको कहते हैं सब्लिमेशन, उसको क्या कहते हैं? सब्लिमेशन। और जब गैस सॉलिड में चेंज होता है उसको कहते हैं सब्लिमेशन। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब दूसरा है temperature पढ़ लिए अपन ने, effect of change of temperature. अब पढ़ते हैं effect of change of pressure, कि pressure चेंज होगा तो क्या इफेक्ट पड़ेगा। देखो, matter are found in various state, so because क्यों पाया जाता है? Because they have distinct distance between the constituent particles. उनके पास क्या होती है? फिक्स, खूब सारी डिस्टेंस होती है, इसलिए वो क्या कहते हैं, तीनों स्टेट में पाए जाते हैं। अपन ने जो डायग्राम देखा था, सॉलिड के अंदर पार्टिकल्स बिल्कुल चिपके हुए थे, लिक्विड के अंदर थोड़े खुले हुए थे, और गैस के अंदर तो पूरे ही खुले हुए थे। तो क्या होता है, उनके अंदर जो पार्टिकल्स की जो डिस्टेंस हो गई होती है थोड़ी दूर दूर होती है, तो इसलिए वो अलग अलग स्टेट में पाए जाते हैं। इस डायग्राम से आप समझ रहे हो कि मैंने एक पिस्टल ली है, एक पिस्टल मतलब एक पिचकारी के पीछे की होती है ना दबाव देने वाली, वो लिए, और एक कंटेनर लिया है, उसमें मैंने गैस भरी है, और उस गैस को जैसे मैं प्रेस कर रहा हूँ एट लो temperature, वो क्या बन जा रही है, लिक्विड में चेंज हो जा रही है। तो क्या कहलाता है, लिक्विफाइड गैस कहलाती है। ठीक है, so we can say that by applying pressure and reducing temperature, applying pressure और रिड्यूसिंग temperature, मतलब pressure बढ़ेगा और temperature घटेगा, तब वो जो गैस है वो किसमें चेंज हो जाएगी, लिक्विड में। समझ रहे हो, जब temperature घटेगा और pressure बढ़ेगा तब किसमें चेंज हो जाएगी, वो लिक्विफाई में। और जब temperature बढ़ेगा और pressure घटेगा तो किसमें चेंज हो जाएगी, लिक्विड में चेंज हो जाएगी, वो सॉरी गैस में चेंज हो जाएगी। हाँ, जब temperature बढ़ेगा और pressure घटेगा तो temperature बढ़ेगा तो जो लिक्विड है वो किसमें चेंज हो जाएगा, वेपर में। लेकिन जैसे ही temperature घटा, कूलिंग हुई और कूलिंग के साथ में pressure बढ़ा तो लिक्विड में चेंज हो जाएगा। ठीक है, ऐसा कंप्रेस्ड नेचुरल गैस पढ़ा है ना, और अपन ने पढ़ा है, अ, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ये दोनों इसी के एग्जाम्पल है। देखो solid C O two, solid C O two और ड्राई आइस, इसको ड्राई आइस भी कहते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसको नोटिस कर लेना। Dry ice, solid C O two I stored in high pressure, इसको, इसको स्टोर किया जाता है हाई प्रेशर पर। It directly convert into gases, it ये डायरेक्टली गैसेस में कन्वर्ट हो जाती है। On decreasing of pressure, pressure के डिक्रीज होते ही डायरेक्ट इसमें कन्वर्ट हो जाती है, गैस में कन्वर्ट हो जाती है without coming in liquid phase at one atmosphere, ठीक है। वन एटमॉस्फेयर की वैल्यू होती है one point zero one into ten की पावर फाइव पास्कल, अभी देखेंगे। Then we can say that the pressure and temperature determine the state of substance. अपन कह सकते हैं कि जो temperature और pressure है दोनों चीज़ें क्या करती है, किसी सॉलिड लिक्विड गैस, इन तीनों स्टेट को क्या करती है, डिटरमाइन करती है कि पार्टिकल सॉलिड में होना चाहिए, लिक्विड में होना चाहिए, गैस में होना चाहिए। अब दूसरा आता है एटमॉस्फेयर। क्या आता है, अपन जब से बात करें एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर एक यूनिट है एटम, ये किसके लिए काम आती है, जो pressure एग्जैक्ट किया गया गैस का अपने ऊपर, वो होता है एटमॉस्फेयर। देखो atmosphere is a unit of measuring pressure exerted by the gas. किसी गैस के द्वारा जो pressure अपन पे एक्सर्टेड किया गया है, लगाया गया है, वो pressure क्या कहलाता है, एटमॉस्फेयर कहलाता है। One unit of gas is pascal. Unit of gas क्या कहलाती है, पास्कल। यूनिट ऑफ गैस क्या कहलाती है, पास्कल। और वन एटमॉस्फेयर की यूनिट क्या होती है, वन पॉइंट जीरो वन इंटू यानी मल्टीप्लाई टेन की power five pascal. The pressure of air in atmosphere is called atmospheric pressure. अब जब से अपन बात करें एटमॉस्फेरिक pressure, वो है कि जो pressure है एयर का in atmosphere is called atmospheric pressure, ठीक है। All the best for, uh, supporting, keep tracking, keep supporting, all the best.